Welcome to my channel.
English सीखना है तो रोज करे प्रैक्टिस।
आज हम पढ़ेंगे रोज बोले जाने वाले english के सेंटेंसेस। अगर आप english सीखना चाहते हैं तो छोटे छोटे english के वाक्य से प्रैक्टिस करें। Do it. Do it का मतलब होता है इसे करें। Do it का मतलब होता है इसे करें। Next is use it. Use it का मतलब होता है इसका इस्तेमाल करें। यूज it का मतलब होता है इसका इस्तेमाल करें। Do it इसे करें, यूज it इसका इस्तेमाल करें। नेक्स्ट सेंटेंस है सेंड it. Send it का मतलब होता है इसे भेजें। सेंड it का मतलब होता है इसे भेजें। Next is spend it. Spend it का मतलब होता है इसे खर्च करें। स्पेंड it का मतलब होता है इसे खर्च करें। Next is wash it. Wash it का मतलब होता है इसे धोएं। वॉश it का मतलब होता है इसे धोएं। Next is make it. Make it का मतलब होता है इसे बनाओ। मेक it का मतलब होता है इसे बनाओ। अगला सेंटेंस है ब्रिंग it. Bring it का मतलब होता है इसे लाओ। ब्रिंग it का मतलब होता है इसे लाओ। Next is blow it. Blow it का मतलब होता है इसे फूको। ब्लो मतलब होता है फूकना। ब्लो it इसे फूको। अगला सेंटेंस है टेक it. Take it का मतलब होता है इसे लो। टेक it का मतलब होता है इसे लो। Next is sell it. Sell it का मतलब होता है इसे बेच दो। सेल it का मतलब होता है इसे बेच दो।
Next is read it. Read it का मतलब होता है इसे पढ़ें। रीड it means होता है इसे पढ़ें। Next is close it. Close it का मतलब होता है बंद करें। क्लोज it means होता है बंद करें। क्लोज का मतलब होता है बंद करना। Next is put it. Put it का मतलब होता है इसे रखें। पुट it का मतलब होता है इसे रखें। Next is draw it. Draw it का मतलब होता है इसे बनाओ। ड्रा it का मतलब होता है इसे बनाओ। अगला सेंटेंस है that's it. That's it का मतलब होता है इतना ही। जैसे हम किसी सामान के लिए बोलते हैं कि इतना ही, that's it. That's it का मतलब इतना ही। Next is finish it. Finish it का मतलब होता है इसे खत्म करें। फिनिश it का मतलब होता है इसे खत्म करें।